दोस्तो किसी BTS मेंबर से गिफ्ट मिलना तो मानो एक impossible बात है पर कुछ रियर आर्मीज ऐसी भी है जो शायद extreme luck के साथ born हुई थी क्योंकि ना सिर्फ BTS मेंबर ने नोटिस करा बल्कि अपनी कुछ चीज़े उने गिफ्ट भी करी हैं जो कि बेशक expensive तो है पर आर्मीज के लिए उनकी expense माईने नहीं रखती बल्कि ये माईने रखता है कि उस चीज़ को उनके BTS मेंबर ने उने दिया है इसके साथ ही दोस्तो most of the time आर्मीज को BTS से gift concert के दौरान ही मिलती है क्योंकि ये एक ऐसा वक्त होता है जब BTS मेंबर सबसे जादा close अपने आर्मीज से रहते हैं और उ दिया था ये बहुत ही ज्यादा प्यारी मोमेंटी इसके साथ है दोस्तों वी स्टेज के बिल्कुल किनारे आकर उस लखी आर्मी को अपनी glasses देते हैं और जब वी जाने लगते हैं उस दौरान वी वी उस आर्मी को देखते हैं और फिर वहां से चले जाते हैं दोस्तों वह आर्मी सच में बहुत ही ज्यादा लगी थी इसके साथ ही दोस्तों बीटीएस के पी टीडी कॉंसर्ट के दोरान जब आर्मी वेव होने वाली थी तब वी ने नोटिस किया कि एक आर्मी के पास आर्मी बॉम नहीं है और तब वी उने अपनी आर्मी बॉम दे देते हैं और आर्मी को बिल्कुल भी बिलीव नहीं हो रहते हैं कि उनके साथ अभी जो हुआ है वो रियल हुआ है या फिर ड्रीम है और दोस्तों इससे पहले भी बीटीएस मेंबर वी ने एक आर्मी को आर्मी बॉम की कवर गिफ्ट करी थी वी ने खुद उनसे उनका आर्मी बॉम लि दोस्तों के दौरान बीटीएस मेंबर जेहोब ने अपनी बैग ऐक आर्मी गर्ड को गिफ्ट करी थी और इस तरह से जेहोब से गिफ्ट माना तो उनके लिए मानो सपना सच होने जैसा है और दोस्तो ये मोमेंट हम कैसे बूल सकते हैं जब कॉंसेट के दौरान BTS मेंबर जिमिन ने अपनी हुड़ी उटार कर एक आर्मी को दे दी थी जो की एक बहुत ही ज़ादा एपिक मोमेंट थी और वो आर्मी रियल में बहुत ही ज़ादा लखी थी क्योंकि उन्हें जिमिन की हुड़ी मिली थी दोस्तो कॉंसेट के दौरान BTS काफी सारी आर्मी को इस तरह की गिफ्ट देते रहते हैं क्योंकि कॉंसेट के दौरान कुछ आर्मी ऐसी होती है जो extremely lucky बन जाती है और उन्होंने सोचा भी नहीं होता है कि वो जिस कॉंसेट में जा रही है वहाँ उन्हें BTS से गिफ्ट मिलने वाली है तो अगर आपको भी कॉंसेट के दौरान BTS से ऐसी कोई गिफ्ट मिल जाए तो आपका रियक्शन क्या होगा हमें कमेंट कर जरूरी बताइएगा बागी यह थी आज की वीडियो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें इसके साथ ही आप हमें इंस्टागाम पर फॉलो कर लें जिसके लिंक चैनल पर दी हुई है अपना बहुत सारा खयाल रखे मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो पे